हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन जितने भी वीडियोज़ है सभी वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। हर एक वीडियो को अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करके ऑल सेलेक्ट करना एंड उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करके रख सकते हो। आज के दिन जो वीडियो है उसको भी ज़रूर देख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अब हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड फिलहाल बाजार में एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हम लोगों को सर्कुलेट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो चलिए वो न्यूज़ क्या है उसके ऊपर थोड़ा सा मतलब अपडेट हम लोग यहाँ पे जान लेते हैं। सो IPO से रिलेटेड न्यूज़ है, जैसे कि टाइटल से ही आपको अंदाज़ा यहाँ पे आया होगा। फिलहाल तो IPO का बाजार थोड़ा सा आराम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। जैसे पहले हम लोगों को नवंबर दिसंबर में IPO देखने को मिले हैं, राइट, वैसे तो अभी तक बारिश IPO की यहाँ पे नहीं हो रही है, ठीक है, कोई बात नहीं, पर बहुत सारे IPOs यहाँ पे आने वाले, प्रिपरेशन तो चालू है। सो एक बहुत बड़ा IPO आने वाला है, आप लोगों को पता है LIC का IPO एंड LIC का IPO की तो चर्चा बहुत ज़्यादा चल रही है, बट बीच में अभी हम लोग को एक और IPO आने से रिलेटेड बातचीत यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रही है एंड वो है रिलायंस के jio का IPO। यस, jio आप सभी लोगों को पता है, jio की बात करें या फिर रिलायंस के रिटेल की बात करें, रिलायंस के ओ टू सी के बिजनेस की बात करें, तो किसी भी बिजनेस में अगर आपको इन्वेस्ट करना है मार्केट के थ्रू तो आप लोगों को पता है कि एक ही स्टॉक अवेलेबल है एंड वो है रिलायंस इंडस्ट्री। सो दोस्तों, नो डाउट ये पहले भी यहाँ पे तय हो चुका था कि रिलायंस jio नो डाउट यहाँ पे सेपरेटली लिस्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड दोस्तों फिलहाल आप सभी लोगों को पता है CLSA की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो CLSA ने ये दावा यहाँ पे किया है कि रिलायंस शायद से अपना जो jio की जो सब्सिडरी है, जो कंपनी है, उसको यहाँ पे अलग से लिस्ट करवा सकती है। तो ये एक पॉसिबिलिटी की बात है, जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा ये कोई गारंटी वाली बात नहीं, Jio IPO likely this year CLSA ने ये बात यहाँ पे कही है। सो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कुछ बड़े-बड़े दिग्गज नाम रहते हैं, CLSA की बात करें, जेपी मॉर्गन की बात करें, राइट, उसी के साथ साथ अगर मैं, अ, मॉर्गन स्टैनली की भी बात करूँ, गोल्डमैन सैक्स की अगर हम लोग बात करें, ये, ये इतने बड़े नाम है, जेफरीज की बात करें तो इनके जो प्रेडिक्शन रहती है यूजुअली, देखिए हंड्रेड परसेंट तो कोई, अ, सच तो होता नहीं है, बट यूजुअली इनके प्रेडिक्शन हम लोग को अच्छे खासे देखने को मिलते हैं एंड बाजार भी इनको थोड़ा बहुत रिस्पेक्ट ज़रूर करता है। आप लोगों ने देखा होगा केपीआईटी टेक्नोलॉजी कैसा तेज़ी पकड़ लिया। क्यों तेज़ी पकड़ लिया? क्योंकि गोल्डमैन सैक्स ने वहाँ पे बोल दिया कि हज़ार तक वो स्टॉक जा सकता है। तो ये जो बड़े दिग्गज ब्रोकर रहते हैं, कंपनीज रहती है, फर्म्स रहते हैं, इनके कुछ बातों को ज़रूर मार्केट सीरियसली कभी-कभी लेता है। सो फिलहाल हम लोगों को देखना पड़ेगा कि क्या रिलायंस jio का IPO कब आता है एंड उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले ये क्या है, ये Stock Market के टॉप हंड्रेड कंपनीज है। सो हम लोग हंड्रेड कंपनीज नहीं, टॉप फाइव कंपनीज ही देखेंगे। एंड ये नंबरिंग किसके हिसाब से होती है, मार्केट कैप के हिसाब से आप सभी लोगों को यहाँ पे मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। एमआरएफ नहीं, एमआरएफ प्राइस के हिसाब से आप लोगों को नंबर वन देखने को यहाँ पे मिल रहा होगा, बट उसका कोई फायदा नहीं है। मार्केट कैप के हिसाब से नंबर निकाला जाता है तो रिलायंस नंबर वन है, टीसीएस सेकंड पे, एचडीएफसी बैंक थ्री पे है, इन्फोसिस फोर्थ पे है एंड एचयूएल फिलहाल पाँचवें नंबर पे चल रहे हैं। सो किसके हिसाब से, ये देखिए मार्केट कैप के हिसाब से करोड़ में है। सो सोलह लाख करोड़ की कंपनी है रिलायंस, लगभग चौदह लाख करोड़ की कंपनी है टीसीएस। तो ऐसी अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो यहाँ पे जो jio का IPO यहाँ पे आने वाला है लगभग सौ अरब का IPO होने वाला है। एंड अगर वो IPO यहाँ पे अगर हम लोग बात करें लिस्टिंग के हिसाब से, अगर अमाउंट के में बात करूँ तो लगभग सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड करोड़ का ये हम लोगों को कंपनी बाजार में लिस्ट होते हुए देखने को मिल जाएगा, जो कि डायरेक्टली यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं number one, number two, number three, number four और ये नंबर फाइव की पोजीशन डायरेक्टली अचीव कर सकता है। सो नंबर फाइव की पोजीशन पे फिलहाल कौन है, एचयूएल है। तो ये एचयूएल हम लोग को सिक्स पे जाते हुए देखने को मिलेगा एंड अगर jio लिस्ट होता है तो नंबर पाँच पे आ सकता है। डिपेंड करता है कि कितना वो हिस्सा बेचना चाहते हैं, उसकी प्राइसिंग क्या रहेगी, बट साढ़े सात लाख करोड़ की डायरेक्टली कंपनी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। सो उसकी पेरेंट कंपनी रिलायंस भी यहीं पे रहेगी एंड उसकी जो सब्सिडरी है jio वो भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा अगर वो लिस्टेड होती है तो। ये तो पॉसिबिलिटी की बात यहाँ पे बताई जा रही है। प्लस बीच में तो एक और खबर आ रही थी कि वो रिलायंस के jio को शायद से इंडिया के बाहर लिस्ट करेंगे, तो इससे रिलेटेड भी बहुत सारी खबरें चलती रहती है। सो jio प्लेटफॉर्म की अगर मैं बात करूँ तो इससे आप अंदाज़ा भी लगा सकते हो कि कितना परसेंट की हिस्सेदारी वो बाजार में बेचने के लिए आ सकते हैं। सो ठीक है, रिलायंस के पास कितने 67 परसेंट है, हंड्रेड परसेंट नहीं तो आपको पता होगा बीच में रिलायंस jio सुबह उठते ही सवा नौ बजे यहाँ पे एक नया इन्वेस्टर आते ही रहता था और सीधा वो स्टॉक बढ़ते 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 हज़ार के करीब चल रहा था, हज़ार बारह सौ, दो हज़ार क्रॉस कर लिया। तो आप लोगों को पता है ऑलरेडी यहाँ पे रिलायंस में हम लोग को बहुत सारे स्ट्रैटेजिक इन्वेस्टर आते हुए देखने को मिले हैं। प्राइवेट इक्विटी फर्म्स ने यहाँ पे कुछ हिस्सेदारी यहाँ पे खरीदी हुई है। अगर आप इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ना चाहते हो कि कौन-कौन इन्वेस्टर है तो ये देखिए 67% प्रमोटर के पास ही है। फेसबुक की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो दस परसेंट हिस्सा उनके पास है। गूगल की बात करें तो नेक्स्ट लगभग वो साढ़े सात परसेंट से ज़्यादा होल्ड करते हैं। के के आर के पास लगभग सवा दो परसेंट है। विस्ता इक्विटी पार्टनर्स की बात करें उनके पास भी उतना ही है। Public investment fund S L P की बात करें, देन मुबादला इन्वेस्टमेंट की बात करें तो ये सारे कंपनीज हम लोग को टी पी जी भी यहाँ पे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका था। सो बताने का मकसद क्या है कि अभी उनको बाजार में आना है तो 67% है, किसके पास है, रिलायंस के पास है। नो डाउट वो 50% से नीचे तो नहीं जाएंगे, 50% के नीचे गया तो रिलायंस मुकेश अंबानी के हाथ से चला गया, तो इसीलिए वो 50%, 50 मतलब 51 बोलना चाहिए। तो आप लोग कह सकते हैं यहाँ पे मोटा मोटी 16% के आसपास हम लोगों को क्या देखने को यहाँ पे मिल सकता है, IPO का साइज देखने को यहाँ पे मिल सकता है। अभी आप चाहो तो कैलकुलेट करके देख सकते हो 16% मतलब कितने करोड़ का ये IPO यहाँ पे हो सकता है। ये मैं खुद कैलकुलेट करके आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ। वो चाहे तो 15 भी ला सकते हैं, 10 भी ला सकते हैं, वो डिपेंड करता है वो कितना हिस्सेदारी यहाँ पे बेचना चाहेंगे। बट इतना तो मैं श्योर हूँ कि वो 51% मतलब 17% से तो मतलब ज़्यादा नहीं जाएंगे, 18-19% तो नहीं जाएंगे, वरना रिलायंस का कंट्रोलिंग स्टेक चला गया jio से तो वो jio कोई दूसरा भी यहाँ पे खरीद सकता है अगर वो एक साथ आकर मैनेज करते हैं तो। तो ये IPO से रिलेटेड जो डिटेल्स है वो फिलहाल हम लोग को यहाँ पे स्टडी करने के लिए देखने को मिल रही है। जैसे ही RELIANCE JIO अलग से लिस्ट होगा तो दो कंपनीज को पसीने छूटेंगे, पहला तो है भारती एयरटेल एंड उसके बाद है वोडाफोन आइडिया। सो वोडाफोन आइडिया को अगर हम लोग बात करें इनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि टेलीकॉम का डायरेक्ट एक कॉम्पिटिटर आप लोगों को अवेलेबल हो जाएगा मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए। अभी अगर मैं बात करूँ तो रिलायंस में आप, jio में आप डायरेक्टली इन्वेस्ट नहीं कर सकते, आपका इनडायरेक्टली इन्वेस्टमेंट हो जाता है रिलायंस इंडस्ट्री के through. So Vodafone Idea already struggle कर रही है, इनको दिक्कत हो जाएगी। भारती एयरटेल की बात करें कोई कंपनी खत्म नहीं होने वाली, क्योंकि अभी तो फिलहाल हमको डियोपॉली देखने को मिल रही है। एयरटेल से अगर आप लोग निकलोगे तो jio में ही जाओगे, jio से निकलोगे तो एयरटेल में जाओगे। मैं एवरेज नंबर की बात कर रहा हूँ, ऐसे नहीं बा-, बहुत सारे भी लोग हैं, बट अगर आप 10 में से देखोगे 6-7 आप लोगों को कॉम्बिनेशन यही देखने को मिलेगा। सो एयरटेल एंड jio का ही डियोपॉली हम लोग को आगे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। वोडाफोन आइडिया तो फिलहाल आज भी अगर हम लोग बात करें सस्टेन तो हो चुका है समहाउ कैसे तो, बट अपनी सर्वाइवल के ही लड़ाई ये फिलहाल तो यहाँ पे लड़ रहा है। सो आगे जाके क्या ये टिक पाएगा, 5G से रिलेटेड नई टेक्नोलॉजीज को अडॉप्ट कर पाएगा, क्या सर्विसेज उस लेवल तक दे पाएगा जितने इनके कॉम्पिटिटर्स, थोड़ा सा डाउट यहाँ पे नजर आ रहा है। सो बस इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों कि jio का IPO की तैयारी फिलहाल हम लोग को देखने को मिल रही है। ये CLSA की ओर से खबर फिलहाल सामने यहाँ पे आ रही है। jio ऑब्वियसली इससे रिलेटेड कोई कमेंट नहीं करेगा। हम लोग को सेबी के पास जब पेपर्स फाइल्स हो जाएंगे, DRHP की अगर हम लोगों को बात देखने को मिल जाएगी, तब हम लोग इससे रिलेटेड अंदाजा यहाँ पे लगा सकते हैं। बट जैसे मैंने कहा, इसके पहले एक न्यूज़ भी आई थी कि बताया जा रहा था कि jio शायद से इंडिया में नहीं, इंडिया के बाहर लिस्ट हो सकता है। ये फिलहाल बात चल रही थी, अभी एग्जैक्टली किसी को पता नहीं, ये तो सारी, अ, मतलब आप बोल सकते हैं अफवाह हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रही है। बट इतना मैं कह सकता हूँ यहाँ पे कि हम लोगों ने प्रिपेयर रहना होता है, पैसा तैयार रखना होता है कि अगर आपके पास है तो, क्योंकि ये भी एक बहुत ही दमदार IPO हम लोग को देखने को मिल सकता है। डायरेक्टली टॉप 5 पे आ जाएगी कंपनी। सो LIC के बाद अगर कोई एक्साइटमेंट है IPO से रिलेटेड तो वो फिलहाल हम लोग को RELIANCE JIO का ही IPO देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो देख लेते हैं इससे रिलेटेड क्या आउटकम आगे सामने निकल के आता है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।